हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel run with time eleven पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम लोग ऑनलाइन क्लासेस चला रहे थे, लेकिन ऑनलाइन में थोड़ा सा दिक्कत ये आ रही है कि जो नेटवर्क है और जो सर्वर है यहाँ का बहुत डाउन है, हम लोग यहाँ बहुत ही जो है वीक है, इसलिए ऑनलाइन क्लास चलाना जो है हम लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल काम हो रहा है। तो हम लोगों ने सोचा है क्यों ना ऑफलाइन के माध्यम से आप तक वो वीडियो ज़रूर पहुंचाया जाए। और दोस्तों, जो भी यहाँ से वीडियो अपलोड किया जाएगा वो एक कंटिन्यू रहेगा और एक क्रम से रहेगा। आप नोट्स भी बनाते चलिएगा और जो भी कंटेंट यहाँ पे पढ़ाया जाएगा पूरा सटीक एनसीईआरटी बुक के द्वारा ही आप तक वो पहुँचाया जाएगा। जो भी परीक्षा में पूछे जाते हैं, जैसे जिस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी की चर्चा जो है हम लोग बीच-बीच में करते भी रहेंगे। तो भारत के भूगोल में भारत को जिस नज़र से आप देखते हैं या जिस कंटेक्ट को आप पढ़ना चाहते हैं, उससे पहले आपको भारत का मैप जानना बहुत आवश्यक होता है, जो कि हमने पिछली कक्षा में आप तक वो वीडियो पहुंचाने की कोशिश भी की और पहुंचा भी होगा। तो आज उसी का दूसरा भाग हम लेकर के आए हैं, हिमालय का विभाजन। किस तरह से हिमालय को बांटा गया, उसमें किस तरह से प्रश्न बनते हैं, सारी चर्चाएं जो है वीडियो में हम लोग करते रहेंगे। तो सबसे पहले एक बार हम लोग मैप पे नज़र डालेंगे। तो देखिए, ये कुछ भाग हमने लिया है, बस इतना ही भाग हमने इसलिए लिया क्योंकि यहाँ से इतना ही काम हो जाएगा हमारा, इसलिए हमने पूरा पोर्शन नीचे तक नहीं बनाया। तो देखिए, यहाँ पे ये भाग जो आप देख रहे हैं ये है लद्दाख का क्षेत्र। ये सब की चर्चा हमने कर दिया है पिछले वीडियो में, आपने देखा भी होगा। ये है आपका जम्मू कश्मीर, इधर है आपका हिमाचल प्रदेश, ये है आपका उत्तराखंड, ये है आपका पंजाब का क्षेत्र, ये है हरियाणा, और इधर जो आप देख रहे हैं ये है उत्तर प्रदेश। ये जो भाग देख रहे हैं ये है नेपाल का क्षेत्र और ये है सिक्किम, और इधर है आपका अरुणाचल प्रदेश, बीच में आपका भूटान देश भी है, और इधर का जो भाग है ये है बांग्लादेश। लेकिन हमें जहाँ तक आवश्यकता है हिमालय के विभाजन को पढ़ने के लिए, हमने उतना मैप जो है तैयार कर लिया है। तो आइए जो है हम लोग पढ़ते हैं हिमालय का विभाजन। हिमालय का विभाजन जो है दो आधार पे किया गया। पहला जो है, सबसे पहले आप लोग हेडिंग बनाइएगा, हिमालय का विभाजन। यहाँ से हिमालय का himalay_ka_bibhajan, विभाजन। दोस्तों हिमालय का विभाजन दो तरह से किया गया। अभी हम मैप पर भी इसको सारी जो है कैसे कैसे जो है ये फैला हुआ है ये हिमालय, सब जो है, अ, क्रम वाइज जो है इसको हम बताएंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे आप लोग जान लीजिए, जब हिमालय का विभाजन हम लोग देखते हैं तो ये दो भागों में बांटा गया। पहला कौन सा है, आइए इसको जान लेते हैं। पहला इसमें दो तरह के हैं। तो इसमें जब पहला आप देखते हैं तो ये है श्रेणी के आधार पर विभाजन। श्रेणी के आधार पर, श्रेणी, श्रेणी के आधार पर, श्रेणी के आधार पर। और दूसरा जब हम लोग देखते हैं यह है प्रादेशिक, प्रादेशिक। आप लोग भी जो है ऐसे ही नोट्स बनाते चलिए। प्रादेशिक विभाजन, यहाँ विभाजन तो एक श्रेणी के आधार पे बांटा गया, एक प्रदेश स्तर पे। प्रदेश स्तर का मतलब है कि किस किस प्रदेश में उस हिमालय, हिमालय को किस किस नाम से हम लोग जानेंगे, ये चीज़ें हैं, उसको हम बाद में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम श्रेणी के आधार पे देख लेते हैं। और हाँ, एक चीज़ और बताते चलें, अभी हम इसकी सिर्फ विभाजन की बात करेंगे कि कैसे कैसे ये अलग हो रहा है। अलग-अलग इसका वीडियो बनेगा, अलग-अलग भाग में एक-एक का भाग बनेगा। सारी चर्चाएं एक गहराई के अंतर्गत जो है करेंगे, ताकि जो है कहीं और भटकने की ज़रूरत आप लोगों को ना पड़े। चलिए शुरुआत करते हैं श्रेणी के आधार पे कैसे कैसे बांटा गया है, उसका एक क्रम है। तो फर्स्ट नंबर पे जो नाम आता है वो है आपका, यहाँ पे हम लोग देखेंगे फर्स्ट नंबर पे जो नाम आता है वो है ट्रांस हिमालय। पहला है ट्रांस हिमालय, या इसी को तिब्बत का हिमालय भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, सारी चर्चाएं होगी इस वीडियो में। तिब्बत या इसी को पार का हिमालय भी कहते हैं, पार, पार का हिमालय। इसको अभी छोड़े जाते हैं, इसको बाद में देखेंगे, पार का हिमालय। तो जब हम इसमें देखते हैं तो इसमें कई हैं, इसको रोमन अंक में आप लोग लिखते चलिएगा। फर्स्ट है आपका इसमें काराकोरम की श्रेणी, काराकोरम, काराकोरम की श्रेणी।
दूसरा आपका है लद्दाख की श्रेणी, लद्दाख की श्रेणी। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन आपको एक क्रमवार वीडियो मिलेगा। तीसरा आपका है इसमें जो तीसरा है वो है जास्कर की श्रेणी, जास्कर, जास्कर की श्रेणी, जास्कर की श्रेणी। चौथा है, चौथे नंबर पे आता है तो ये है आपका कैलाश की श्रेणी, कैलाश, कैलाश की श्रेणी। तो ये ट्रांस हिमालय या तिब्बत हिमालय या पार हिमालय के इतने भाग हुए। अब हम देखते हैं दूसरा भाग मुख्य हिमालय। दूसरा नंबर मुख्य हिमालय, मुख्य हिमालय, मुख्य हिमालय। तो मुख्य हिमालय में आप लोग देखेंगे फर्स्ट नंबर जो है कौन कौन से हैं इसमें। फर्स्ट नंबर में जो है ये आता है आपका बृहद हिमालय, बृहद, बृहद हिमालय या इसी को और नाम देते हैं ग्रेट, ग्रेट या महान, महान हिमालय, महान हिमालय। दूसरे नंबर पे आपका आता है, इसको एक क्रम वाइज आप लोग बना लीजिए, उसके बाद अभी हम एक एक की जो है चर्चा यहाँ पे करेंगे मैप पर। उसके बाद आता है मध्य हिमालय, मध्य हिमालय, मध्य हिमालय या इसी को लघु हिमालय भी कहते हैं, लघु हिमालय। उसके बाद तीसरा है इसमें, तीसरा जो है ये है शिवालिक की श्रेणी, शिवालिक हिमालय, शिवालिक हिमालय। तो इसमें जो है तीन है, इस तरह से मुख्य हिमालय में तीन है आपके। उसके बाद जो तीसरा आपका है, तीसरा वो पूर्वोत्तर हिमालय कहलाता है। तीसरा भी नोट करेंगे यहीं पे, पूर्वोत्तर क्यों कहते हैं इसकी भी चर्चा करेंगे। पूर्वोत्तर हिमालय या पूर्व की पहाड़ी भी कहते हैं, पूर्व की, पूर्व की पहाड़ी, तो ये क्रमवार है। आइए अब इसे जो है इस मैप पर भी हम लोग नज़र डालेंगे कि कहाँ कहाँ पे ये कैसे कैसे जो है फैले हुए हैं। तो देखिए, ट्रांस हिमालय या तिब्बत का हिमालय या पार का हिमालय क्यों कहा जाता है, अभी हम इसे बाद में पढ़ेंगे, क्योंकि पहले जो है हम पढ़ लेते हैं मुख्य हिमालय, तभी ये बात जो है समझ में आएगी। तो चलिए सबसे पहले मुख्य हिमालय की बात हम लोग कर लेते हैं लेते हैं। तो जो मुख्य हिमालय आपका है वो कहाँ कहाँ फैला हुआ है, देखिए हमने बताया था कि ये जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड है, इधर नेपाल है, सिक्किम है, फिर इधर ये अरुणाचल प्रदेश है। तो देखिए ये जम्मू कश्मीर से होता हुआ जाता है ऐसे ऐसे आप लोग भी बनाते चलिएगा। इस तरह से ये फैला हुआ है सिक्किम होते हुए ऐसे, और इधर आगे जो है बढ़ जाता है अरुणाचल प्रदेश की तरफ, और यूँ जो है ऐसे मुड़ जाता है। तो इसे थोड़ा सा मोटे में हम लोग बनाएंगे ताकि स्पष्ट रूप से ये पता चले। इसे मोटे में थोड़ा सा करेंगे इस रूप में, ताकि ये जो है जो ग्रेट या महान हिमालय है यह स्पष्ट रूप से हम लोगों को दिखाई पड़े। इस रूप में कर लेंगे। ये जो है फैला हुआ है कैसे कैसे इस रूप में। उसके बाद ये इसका नाम भी हम लोग नामकरण कर लेंगे इसी वक्त। इसको कहा गया ग्रेट या महान हिमालय। तो यहाँ नीचे हम लोग लिख देंगे ग्रेट या महान हिमालय, महान हिमालय ये है। दूसरे नंबर पे आपका आता है मध्य हिमालय या लघु हिमालय। वो कहाँ कहाँ पे फैला हुआ है, तो वो भी इसी में फैला हुआ है, लेकिन ध्यान देने योग्य बातें यह है कि मध्य हिमालय जो लघु हिमालय है ये अलग-अलग प्रदेशों में इसका जो भाग है वो टूट चुका है। तो आप लोग इस क्रम में बनाइएगा इस रूप में, यानी कि जो जम्मू कश्मीर में है वो इस रूप में आप बनाइएगा, फिर हिमाचल प्रदेश में इस रूप में आप बनाइएगा, उत्तराखंड में इस रूप में बनाइएगा, और नेपाल में ये कटा क्षेत्र ऐसे बनाइएगा, ये ऐसे। और फिर आगे बढ़ते हुए इसी क्रम में सिक्किम होते हुए ये आगे भूटान, ये सब जो है आगे अरुणाचल प्रदेश में ऐसे जाके यहाँ पे चिपक गई है। देखिए यहाँ की चौड़ाई इधर की ज़्यादा है उत्तर की तरफ, लेकिन इधर की तरफ अगर हम बात बात करें तो इधर की जो चौड़ाई है वो कम है। तो देखिए एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान देना, यहाँ एक नामचा बारवा पर्वत है, यहाँ जो है एक नामचा बारवा पर्वत, ध्यान देना, नामचा नामचा बारवा बारवा पर्वत। अरुणाचल प्रदेश और चीन के बॉर्डर सीमा पर ही <coughs> एक जो है नामचा बारवा पर्वत है। यहीं से ये जो आपकी श्रेणी है, चाहे वो ग्रेट या महान हिमालय हो या मध्य या लघु हिमालय, ये जो है यहीं से जो है यूँ मुड़ जाती हैं इस क्रम में। तो यहाँ पे आप लोग ऐसे कर लीजिएगा, इसको मिला लीजिए यहाँ से, और ये पहाड़ी दोनों आकर के यहीं पे चिपक जाती हैं। इसी क्रम में ये पहाड़ी आकर के ऐसे ऐसे यहाँ पे चिपक जाती है, यानी ग्रेट हिमालय और जो आपका लघु हिमालय है वो इसी रूप में आगे चिपक जाती है। तो यहाँ पे खींच करके लाएंगे और इसको लिखेंगे लघु हिमालय, लघु हिमालय, या इसी को मध्य हिमालय कहते हैं, बात एक ही है। उसके बाद जो है अगला जो हमारी पहाड़ी है उसका क्या नाम है, आइए उसको भी नोट करते हैं। उसका नाम है शिवालिक हिमालय या शिवालिक की श्रेणियाँ। तो वो भी तीनों में फैला हुआ है, तो ये लेकिन टूटा नहीं है। ये जैसे आपका महान हिमालय था या ग्रेट हिमालय था वैसे ही ये भी है। तो ये तकरीबन इधर हिमाचल और हरियाणा के पंजाब के बॉर्डर पर इधर यूपी तक आ जाता है ये भाग शिवालिक की जो श्रेणी है इस रूप में। लेकिन इधर जाते ही फिर जो है आगे ये तीनों एक में मिल जाते हैं और नामचा बारवा पर्वत से ऐसे यहाँ पे जो है यूं टर्न ले देते हैं नीचे तक। यही आपकी कहलाती है पूर्वोत्तर की पहाड़ी। लेकिन पहले आइए इसको भी हम लोग पर्वत की तरह इसे बना लेते हैं। इसको भी, ये आपका शिवालिक है, शिवालिक की श्रेणी है, इसको भी आप लोग इस तरह से बना लीजिएगा ताकि स्पष्ट रूप से आपको दिखाई पड़े। तो यहाँ पे इनका नाम आप लिखेंगे जो है शिवालिक, शिवालिक, शिवालिक की श्रेणी या शिवालिक हिमालय। तो इस तरह से ये किसके भाग हो गए, आप यहाँ पे इस तरह से आप लिख सकते हैं इस तरह से, यानी ये तीनों किसके भाग हैं, ये हैं आपके मुख्य हिमालय की, मुख्य हिमालय। तो कहाँ कहाँ से ये गुजरी, आपका जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड होते हुए, नेपाल होते हुए ये आकर के नामचा बारवा से अरुणाचल प्रदेश में सीधा ये यूं टर्न ले लेती हैं। और जहाँ पे ये तीनों पहाड़ियाँ चपक करके इधर आगे बढ़ रही हैं और ये आगे जो है जाएंगी जान अंडमान निकोबार द्वीप समूह तक जाएंगी। अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका नीचे यहीं पे पड़ता है, यहाँ तक ये भाग जो है पूर्वोत्तर की पहाड़ी फैली हुई हैं। इन्हीं को कहा जाता है पूर्वोत्तर की पहाड़ी।
पूर्वोत्तर की पहाड़ी, इसको अलग इसमें भी पढ़ेंगे। ये पूर्वोत्तर की पहाड़ी जैसे यहाँ पे नागालैंड है, फिर मिजोरम, त्रिपुरा, ये सब मणिपुर, इन सब क्षेत्रों में भी ये फैले हुए हैं पूर्वोत्तर की पहाड़ी, और किस किस नाम से जाने जाते हैं उसकी भी एक अलग हम भाग लेकर के आएंगे। और इधर यही जो तीनों फैले हुए हैं, इधर म्यांमार तक भी फैले हुए हैं। म्यांमार, इधर म्यांमार है आपका, म्यांमार एक देश है, और म्यांमार में जो पर्वत हुए वो बोले जाएंगे अराकान योमा, अराकान योमा, ये पर्वत जो है म्यांमार में है, जो है अराकान योमा नाम से। और यही पूर्वोत्तर की पहाड़ी नीचे अंडमान निकोबार द्वीप समूह तक फैले हुए हैं। तो ये था आपका मैप के नज़र से हमने आपको बताया कि कहाँ कहाँ पे और कैसे कैसे फैले हुए हैं। बीच में जो अभी आपने लघु हिमालय या मध्य हिमालय जो आपको हमने बताया कि टूटे हुए भाग हैं, जब हम प्रादेशिक विभाजन की बात करेंगे तो उसमें इसका नामकरण भी आएगा कि किस किस नाम से उस प्रदेश में किस किस नाम से जो है वो पुकारे जाते हैं। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट वाला, यानी ट्रांस हिमालय या तिब्बत हिमालय या पार का हिमालय। देखिए पार का हिमालय इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो महान हिमालय, जो हमारा मुख्य हिमालय है, उसके उस पार हैं, इसीलिए जो है इसको पार का हिमालय बोला जाता है। और ये भी जो श्रेणियां हैं तिब्बत का हिमालय, क्योंकि तिब्बत तक ये क्षेत्र फैला हुआ है, ट्रांस हिमालय इसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांस हिमालय। तो इस तरह से इसके तीन नाम हैं और इसके अंतर्गत जो तीनों ये दिए गए हैं, कराकोरम की श्रेणी, लद्दाख की श्रेणी, जास्कर और कैलाश। आइए देखते हैं वो मैप पे कहाँ कहाँ पे हैं। तो फर्स्ट नंबर पे आप लोग बनाइएगा, जो आपका फर्स्ट नंबर रहेगा वो है कराकोरम की श्रेणी। इसी कराकोरम की श्रेणी पर आपका जो भारत की सबसे ऊंची चोटी कहलाती है के टू, इसी में है, ध्यान दीजिएगा। तो ये है आपका, यहाँ लिख लीजिए आप लोग, नाम नोट करेंगे, कराकोरम, ये लद्दाख में है कराकोरम। तो ये कराकोरम हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कौन सा है? लद्दाख की श्रेणी, लद्दाख। आगे जो है लद्दाख की श्रेणी है। सिंधु नदी इसे दो बार काटती है इसी लद्दाख श्रेणी को, लद्दाख की श्रेणी। इसे भी आप लोग ऐसे ऐसे कर लीजिए, अलग अलग रंगों से आप करेंगे ताकि स्पष्ट रूप से आपको दिखाई पड़े। तो ये कौन सी श्रेणी है? ये है लद्दाख। यहाँ लिखेंगे लद्दाख। देखिए लद्दाख क्षेत्र भी है और लद्दाख की श्रेणी भी है। उसके बाद अगला भी देख लेते हैं कौन सा है, जास्कर की श्रेणी। देखिए जास्कर। अगला जो तीसरा हमारा नंबर है वो है जास्कर। तो जास्कर को हम काले से बनाएंगे, जास्कर को हम काले से, क्योंकि अलग-अलग दिखाई पड़े। जास्कर यहाँ पे फैला हुआ है। सिंधु नदी इन्हीं जास्कर और लद्दाख दो श्रेणियों के मध्य में बहती है और काटती है इसी लद्दाख को। यहाँ से प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया है। चलिए, तो इसका नाम भी हम लोग जान लेते हैं। तो इसका नाम है आपका जास्कर, इसका नाम है जास्कर। अब बात आती है कि कैलाश की श्रेणी कहाँ पे है। तो कैलाश की जो श्रेणी है वो तिब्बत तक फैला हुआ है। जब आप लोग पढ़ते हैं कैलाश मानसरोवर पर्वत, जहाँ से तीन नदियों का उद्गम क्षेत्र बनता है, एक ब्रह्मपुत्र, एक सतलुज और एक सिंधु नदी, तीन बड़ी नदियां यहाँ से निकलती हैं, तो वही है कैलाश की श्रेणी। तो इसी का भाग है, इसी लद्दाख का ही भाग है यहाँ पे। तो आप लोग यहाँ पे बनाएंगे ऐसे, यहाँ पे यह है आपका कैलाश की श्रेणी, कैलाश। तो ये हो गए चार आपके, ये किसके भाग हैं यहाँ आप नोट करेंगे इस तरह से ला करके, ये किसके भाग हैं, ये भाग हैं ट्रांस हिमालय या पार हिमालय का, ट्रांस हिमालय या पार हिमालय का, या इसी को तिब्बत का हिमालय भी कहते हैं। नोट कर लीजिए, तिब्बत का हिमालय। तो ये चारों नाम एक क्रम से याद रखिएगा, कभी-कभी मिलान करने के लिए देता है कि कराकोरम की जो श्रेणी है, लद्दाख की जो श्रेणी है, जास्कर की श्रेणी और कैलाश की श्रेणी वो किस क्रम में है। तो इसी क्रम में है, एक यह क्रम दिया गया है, इसी क्रम में चाहे वो उत्तर से दक्षिण पूछ ले या उत्तर से दक्षिण में पूछ ले, तो किसी भी प्रकार से अगर वो पूछता है तो आप जवाब देने में समर्थ रहेंगे। इसी प्रकार से मुख्य हिमालय में कौन पहले है, कौन बाद में है, कौन बीच में है, इस तरह से यह क्रम दिया गया है। आप इस क्रम से अगर याद रखेंगे तो आप कभी नहीं भूल पाएंगे और मैपिंग के अनुसार भी आप चलते रहें। तो यहाँ तक बात होगी। पूर्वोत्तर हिमालय जहाँ तक बात है, पूर्व की पहाड़ी, हमने बताया कि यही तीनों जो पहाड़ियाँ हैं, यही जो तीनों हिमालय हैं आपके, ये पूर्व की तरफ भी जो है ऐसे मुड़ करके यहाँ अरुणाचल प्रदेश के नामचा बारवा पर्वत से ऐसे मुड़ जाती हैं और आगे जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह तक चली जाती हैं। इधर आपका म्यांमार देश है, म्यांमार देश तक भी फैले हुए हैं। म्यांमार देश में इसे अराकान योमा नाम से पुकारे जाते हैं ये पर्वत। तो चलिए अब एक एक करके इसको जो है हम लोग जान लेते हैं।
तो फर्स्ट हेडिंग में आपका रहेगा, इसमें सबसे पहले आ, इसी की हम चर्चा कर लेते हैं ट्रांस हिमालय का। तो चलिए इसमें देखते हैं सबसे पहले कराकोरम की श्रेणी में कौन सबसे ऊंची चोटी है, उसका नाम लिख लेते हैं। तो कराकोरम में सबसे ऊंची जो चोटी है, एक चोटी है, उस चोटी का नाम है के टू, के टू, या इसी को कहते हैं गांडविन, गांडविन आस्टिन, आस्टिन। तो यहाँ नोट करेंगे भारत की सबसे ऊंची चोटी, भारत की सबसे ऊंची चोटी। तो भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है आपसे पूछा जा सकता है, तो आप बता सकते हैं कि के टू या गांडविन आस्टिन जिसका नाम है, और यह है कहाँ पे, तो कराकोरम की श्रेणी पे है। किस क्षेत्र में है, लद्दाख के क्षेत्र में है। किसका भाग है, ट्रांस हिमालय या तिब्बत हिमालय या पार हिमालय का भाग है। इस तरह से इसमें कई तरह के क्वेश्चन बनते हैं। आगे फिर लद्दाख की श्रेणी में है, तो लद्दाख की श्रेणी में जो सबसे ऊंची चोटी का है उसका क्या नाम है, तो यहाँ लिखेंगे पारकोसी, राकापोसी, सॉरी इसका नाम है राका पोसी, राकापोसी। तो राकापोसी नाम है, यह लद्दाख की सबसे ऊंची चोटी है, पूछा जाता है। जास्कर और कैलाश की नहीं है, तो लद्दाख और कराकोरम ये इसी दो में है, तो दो का हमने बता दिया आपसे। तो चलिए अब हम लोग महान हिमालय की बात कर लेते हैं और उसमें कौन-कौन सी चोटियां कहां-कहां पे हैं। तो सबसे पहले हम लोग मुख्य हिमालय की बात करेंगे। सेकंड नंबर पे होगा ये मुख्य हिमालय, मुख्य हिमालय, मुख्य हिमालय। तो देखिए मुख्य हिमालय यही तीनों हैं आपके। तो ये कभी-कभी पूछता है कि कहाँ से कहाँ तक ये फैले हुए हैं। तो मुख्य हिमालय जो है ये यहाँ नोट करेंगे, पॉइंट में लिखेंगे नंगा पर्वत से, नंगा, नंगा पर्वत से, नंगा पर्वत से नामचा बारवा, नामचा बारवा, नामचा बारवा पर्वत तक, पर्वत तक।
तो देखिए, नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में और लद्दाख के क्षेत्र में यहीं पे स्थित है नंगा पर्वत, यही है नंगा पर्वत। तो यहाँ से लेकर के नामचा बारवा तक हमने बताया कि ये पॉइंट जो है पूरा मुख्य हिमालय जो है फैला हुआ है। दूसरा पॉइंट इसमें नोट करेंगे, दूसरा जो हमारा पॉइंट है, कभी-कभी पूछ लेता है लंबाई, इसकी लंबाई कितनी है। तो जो लंबाई है ये चाप के आकार का, यानी इस रूप में ऐसे, यानी इस रूप में फैला हुआ है, ऐसे चाप के आकार का, यहाँ पे लिखेंगे चाप के आकार का, चाप के आकार का, आकार का लगभग लगभग 2400 किलोमीटर में फैला हुआ है, 2400 किलोमीटर में। तो इसकी लंबाई की जब हम बात करते हैं तो चाप के आकार का किस तरह से फैला हुआ है, 2400 किलोमीटर क्षेत्र में लगभग ये फैला हुआ है। अगली पॉइंट यहाँ नोट करेंगे, अगली पॉइंट इसमें और क्या पूछा जाता है कि सिंधु नदी के गार्ज से लेकर सिंधु नदी, सिंधु नदी के गार्ज, गार्ज से लेकर, से लेकर सिंधु नदी के गार्ज से लेकर ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी के गार्ज तक, नदी के गार्ज तक, गार्ज तक फैला है, फैला है। यानी कि सिंधु नदी के गार्ज से लेकर के यह ब्रह्मपुत्र नदी के गार्ज तक फैला हुआ है। तो सिंधु नदी चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है, इस तरह से लद्दाख होते हुए बहती है। तो यहीं पे एक गार्ज है, उसका भी नाम लिख लेंगे, सिंधु नदी के गार्ज इसी नंगा पर्वत में ही बनाती है, उसका नाम है बुंजी गार्ज, उसका नाम है बुंजी गार्ज, बुंजी गार्ज भारत का बहुत ही गहरा और बहुत ही बड़ा गार्ज है बुंजी गार्ज। नोट कर लेंगे बुंजी गार्ज, ये भारत का बहुत ही गहरा गार्ज है या बहुत बड़ा, ये लगभग मान के चलिए कि बावन सौ मीटर यानी कि पाँच किलोमीटर तक गहराई में ये सिंधु नदी यहाँ पे बहती है।
इस नंगा पर्वत के बुंजी गार्ज में। जैसे देखिए गार्ज होता क्या है, कोई भी नदी चल रही है, जैसे मान लीजिए ये पर्वत है, यहाँ से कोई नदी निकली और जब नदी निकलती है तो ये जब इसमें पहुँचती है तो ये काफ़ी तेज़ी से धारा इसकी गिरती है और ये काफ़ी गहरा कर देती हैं, और जब काफ़ी गहरा कर देती हैं वही कहलाता है गार्ज। तो इस तरह से ये गार्ज का निर्माण करती हैं। तो वही पूछा जा रहा, इसमें बताया जा रहा है कि सिंधु नदी के गार्ज से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के गार्ज तक ये फैला हुआ है, यानी इधर आपका ब्रह्मपुत्र नदी है। तो ये पॉइंट हो गया मुख्य हिमालय का। अब आइए देखते हैं इसमें अलग-अलग जो महान हिमालय है, इसमें कौन-कौन सी चोटियां सबसे ऊंची चोटी है, इन सब की बात जो है होता है। तो आइए देख लेते हैं। मुख्य हिमालय, देखिए अगला जो हमारा भाग बनेगा ये है महान हिमालय। देखिए इसी का भाग है मुख्य हिमालय। अभी हमने पढ़ लिया कि मुख्य हिमालय कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ, किस रूप में फैला हुआ है। अब हम एक की उसके भाग, एक एक भाग की चर्चा कर रहे हैं। उसके अंतर्गत भी हम देखिए अभी थोड़ा सा ऐसे चर्चा सिर्फ कर दे रहे हैं, अलग-अलग इसका भाग बनेगा। महान हिमालय का अलग पार्ट रहेगा, फिर उसके बाद जो है लघु हिमालय का अलग पार्ट रहेगा, शिवालिक श्रेणी का अलग भाग रहेगा। तो इसके सब अलग-अलग भाग बनेंगे। लेकिन आज हम इसकी विभाजन की बात कर रहे हैं तो कुछ हद तक इसकी चोटियां देख लेते हैं, कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ किस किस रूप में फैले हुए हैं। तो चलिए महान हिमालय, महान हिमालय, चलिए महान हिमालय की बात कर लेते हैं। तो यह सर्वाधिक ऊंचा है। इसमें फर्स्ट पॉइंट जो आप लिखेंगे, यह सर्वाधिक ऊंचा है, सर्वाधिक ऊंचा है, यानी पूरे विश्व लेवल की बात हो रही है। ये जो महान हिमालय है सबसे ऊंचा है पूरे विश्व में। उसके बाद यहाँ पे दूसरी पॉइंट लिखेंगे, विश्व की सबसे ऊंची चोटी, विश्व की, विश्व की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी, ऊंची चोटी Mount Everest, Mount Everest, Everest, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट जो है इसी में मिलती है, जिसकी ऊंचाई है 8850 मीटर। देखिए, पहले इसकी ऊंचाई जो है 8848 थी, लेकिन अब वर्तमान में बढ़ करके 8850 लगभग हो चुकी है, क्योंकि जो हमारा भारत है वो उत्तर पूर्व की तरफ गति कर रहा है और हर वर्ष एक सेंटी, एक सेंटीमीटर जो है ये ऊंचा हो रहा है। इसीलिए अब इसका जो ऊंचाई है माउंट एवरेस्ट की वो 8850 मीटर है। और ये है कहाँ पे? तो ये है नेपाल में, इसको भी नोट करेंगे, नेपाल। तो नेपाल यही है। तो इस महान हिमालय की बात हो रही है, इस लाल वाले पॉइंट को देखिएगा, ये है ग्रेट या महान हिमालय, इसी यहीं पे स्थित है ये माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट। चलिए आगे और पॉइंट इसमें नोट करिएगा आप लोग। आगे कंचनजंघा, इसी नेपाल और सिक्किम के बॉर्डर पे यहीं पे है, यहाँ आप नोट करेंगे नेपाल और सिक्किम के बॉर्डर पे एक और चोटी है इसी में, कंचनजंघा, कंचनजंघा, इसे भी नोट करेंगे। तो यहाँ पे अगला हमारा जो पॉइंट बनेगा वो बनेगा भारत में स्थित, इस तरह से आप लिखेंगे भारत में स्थित, भारत में स्थित मुख्य हिमालय की, मुख्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी तो कौन सी है? वो है कंचनजंघा। कंचनजंघा कहाँ पे है? यहाँ ब्रैकेट में लिख लीजिएगा नेपाल प्लस, नेपाल प्लस सिक्किम के बॉर्डर पर, नेपाल प्लस सिक्किम, सिक्किम के बॉर्डर पर है। बॉर्डर यहाँ पे लिख लीजिएगा बॉर्डर। तो यहीं पर ये जो है स्थित है। अगर हम इसकी ऊंचाई की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर है, आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर ये ऊंची है, इसकी जो है इतनी ऊंचाई है। चलिए अब बात करते हैं, ये इतने पॉइंट जो है आपके महान हिमालय में है जो कि आपको याद रखना है। देखिए यहाँ से दो तरह के क्वेश्चन बन, बन गए हैं। भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये है कराकोरम श्रेणी में स्थित है, जिसका नाम है केटू या गॉडविन ऑस्टिन। यहाँ से देखिए दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं, इसको भली भांति आप लोग समझ लीजिए। जब कहेगा कि भारत की सबसे ऊंची चोटी, तब आपका हो जाएगा केटू या गॉडविन ऑस्टिन, कहाँ पे है? कराकोरम श्रेणी में स्थित था। जब कहेगा भारत में स्थित मुख्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो आपका हो जाएगा कंचनजंघा।
और इस तरह से आपसे अगर पूछे कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी, तो माउंट एवरेस्ट कहाँ पे है? इसी महान हिमालय में, नेपाल में है। लेकिन जब आपसे पूछेगा कि भारत में स्थित मुख्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तब आपका हो जाएगा कंचनजंगा। कहाँ पे है? नेपाल और सिक्किम के बॉर्डर पर। तो इस तरह से यहाँ से तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं, इसे जरूर याद रखिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग देखेंगे लघु हिमालय का या मध्य हिमालय। चलिए अगला हमारा बनेगा दूसरा पॉइंट, लघु लघु या मध्य हिमालय, मध्य हिमालय। चलिए इसकी भी बात हम लोग कर लेते हैं। इसमें कौन-कौन से पॉइंट जो है हमें याद रखना है, कौन-कौन सा वो पॉइंट। तो जब हम मध्य हिमालय की बात करते हैं, लघु हिमालय, हमने बताया था कि ये अलग-अलग पार्टों में टूट चुके हैं। तो वो अलग-अलग पार्ट कहाँ पे हैं और किस रूप में है, आइए उसको भी हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए, ये हमने पहले बताया था कि जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में है, फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश में, फिर उत्तराखंड में, फिर इधर है नेपाल के क्षेत्र में फैला हुआ है। अब आइए उसके अलग-अलग भाग को हम लोग पहचान लेते हैं, वो किस किस नामों से पुकारे जाते हैं, अलग-अलग भाग इसके बनेंगे। तो पहला पॉइंट जो इसमें रहेगा, इसी तरह से आप इन पर्वतों को तोड़ दीजिए, इसी क्रम में आपके चार भाग बनेंगे। ये चारों भाग जो है अलग-अलग नामों से अलग-अलग प्रदेशों में जो है ये पुकारे जाते हैं। तीन हो गए और इधर आपका एक और बना देते हैं चार, इस रूप में। चलिए इसको भी हम लोग जान लेते हैं। तो पहला जो इधर आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में है, उसका नाम है पीर पंजाल। उसका नाम है पीर पंजाल, पीर पंजाल, इसका नाम है पीर पंजाल, जो यहाँ जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में फैला हुआ है। दूसरा आप यहाँ पे देख रहे हैं उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में इधर आप देख रहे हैं, तो हिमाचल प्रदेश में कौन सा है ये, इसका नाम है धौलाधार, धौलाधार। यहाँ से बहुत ज़बरदस्त जो है प्रश्न किया जाता है, इसे आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद है उत्तराखंड। उत्तराखंड में किस किस नाम से जानते हैं, तो उत्तराखंड का जो टूटा हुआ भाग है वो जाना जाता है नाग टिब्बा, याद रखेंगे नाग टिब्बा, या इसी को मसूरी नाम देते हैं, मसूरी।
मसूरी। मसूरी एक पर्यटक स्थल भी है। उसके बाद नेपाल। अब नेपाल में क्या कहा जाएगा? तो नेपाल में कहा जाएगा ये महाभारत। महाभारत। अब यहाँ पे आप लोग अलग अलग लिख लीजिए। ये है आपका जम्मू कश्मीर। इसको जो है अलग रंग से यूज़ करते हैं ताकि स्पष्ट आपको दिखाई पड़े। तो ये जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर। धौलाधार ये आपका पड़ेगा हिमाचल प्रदेश में, लिख लीजिए हिमाचल प्रदेश। और नाग टिब्बा ये पड़ेगा आपका उत्तराखंड, यानी यूके लिख सकते हैं, यूके। और ये है नेपाल में महाभारत, नेपाल। तो जो लघु हिमालय या मध्य हिमालय है वो अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से जाने जा रहे हैं। जैसे पीर पंजाल जम्मू कश्मीर में, धौलाधार आपका हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में नाग टिब्बा या मसूरी, नेपाल में इसे कहा गया जो है महाभारत। नेपाल का जब आप लोग आ, पैसा पाएंगे, कभी आप जाइएगा, नेपाल एक ऐसा देश है जहाँ पे वीज़ा नहीं लगता है, कभी आप अगर वहाँ जाते हैं तो जब वहाँ का आप रुपया पाएंगे या पैसा जो भी पाएंगे तो उसके बीच में आप देखेंगे नेपाल का चित्र बना रहेगा और आपको लिखा मिलेगा महाभारत या सागर माथा। दो नामों से जो है वहाँ पे वहाँ की चोटियों को जाना जाता है, इसीलिए उसका नाम आता है सागर माथा या महाभारत। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब देख लेते हैं और इसमें क्या है। तो अगला पॉइंट एक और नोट करिएगा इसमें कि मध्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है। तो मध्य हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है नंदा देवी। तो मध्य हिमालय की, मध्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी, तो सबसे ऊंची चोटी का नाम है नंदा देवी। नंदा देवी यहाँ इस चोटी का नाम है। इस तरह से आप चोटी भी बना लेंगे। और इसकी अगर हम ऊंचाई की बात करें तो इसकी जो ऊंचाई है सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर, इतनी जो है इसकी ऊंचाई है। तो इस तरह से यहाँ से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। तो चलिए नंदा देवी को यहाँ हम बना लेते हैं उत्तराखंड में।
तो उत्तराखंड में हम लोग बनाएंगे इसी वाले भाग में, यानी कि जो नाग टिब्बा है, इस यहाँ पे जो है नाग टिब्बा के नाम से जाने जाने जाना जा रहा है ना, तो यहाँ पे हम लोग बनाएंगे इस चोटी को नंदा देवी लिखेंगे, नंदा देवी, इस तरह से। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मध्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो मध्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है नंदा देवी। और कहाँ पे है? यूके यानी उत्तराखंड में। यहाँ लिख सकते हैं उत्तराखंड, उत्तराखंड में। तो इस तरह से कई क्वेश्चन आपके बन चुके हैं। फर्स्ट नंबर पे भारत की सबसे ऊंची चोटी क्या है, तो आप बता सकते हैं के टू या गॉडविन ऑस्टिन। दूसरी तरफ फिर पूछा जा सकता है कि भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो आप बता सकते हैं जो है कंचनजंघा। उसके बाद फिर पूछा जा सकता है कि मुख्य हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो भी वही होगा कंचनजंघा। फिर पूछा जा सकता है कि जो माउंट एवरेस्ट है विश्व की सबसे ऊंची चोटी, वो किसमें है, तो किसमें है, महान हिमालय में स्थित है। देखिए यहाँ पे हमने बताया है महान हिमालय में। और महान हिमालय में किस जगह पे है, तो नेपाल देश में है। उसकी ऊंचाई कितनी है, 8850 है। फिर आपसे पूछा जा सकता है कि लघु हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप बता सकते हैं नंदा देवी है। और कहाँ पे है वो नंदा देवी, तो नंदा देवी आपका उत्तराखंड में है। तो इस तरह से किसी भी तरह से अगर क्वेश्चन आए तो आप जो है उसको कर सकते हैं, लेकिन जब आप थ्योरी पढ़े रहेंगे तभी आप इसका जवाब दे सकते हैं, अन्यथा आप जवाब नहीं दे पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर शिवालिक श्रेणी की बात करते हैं, एक और है, उसके बाद जो है इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करेंगे। तीसरा पॉइंट है हमारा शिवालिक श्रेणी, शिवालिक श्रेणी। तो ये है हमारा शिवालिक श्रेणी। इसमें कुछ नहीं है, इसमें मात्र जो है मुलायम चट्टानें पाई जाती हैं। यहाँ लिख लीजिए एक पॉइंट बना करके, यहाँ ऐसे पॉइंट बना करके लिख लीजिए, यहाँ मुलायम मुलायम चट्टानें चट्टानें मिलती हैं। क्यों मिलती हैं? क्योंकि जो सारी नदियां हैं वो इसी शिवालिक श्रेणी के आसपास आकर के मैदानी भागों में बहने लगती हैं और यहाँ काफ़ी उपजाऊ क्षेत्र भी मिलता है। इसीलिए जो है यहाँ की जो सबसे बड़ी विशेषता ये है, यहाँ मुलायम चट्टानें मिलती हैं। आगे शिवालिक श्रेणी की, महान हिमालय की, लघु हिमालय की, ट्रांस हिमालय के सबकी अलग अलग हम चर्चा एक एक रूप में करेंगे, एक एक भाग उसका बनेगा, अलग अलग वीडियो में अलग अलग पार्ट बनेगा। तो चलिए थोड़ा सा और बचा है उसको भी हम लोग देख लेते हैं क्रमवार।
बचा ये था कि प्रादेशिक विभाजन के आधार पे कैसे ये जो है बटा है। तो इसमें एक थे सर सिडनी बुराड ने नदियों के आधार पर प्रादेशिक विभाजन किया, यानी प्रदेशों को नदियों के आधार पर बांटा है। अगर आप नदी नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं। भारत के भूगोल में हमने नदियों से संबंधित जितने भी भारत के जितने भी नदियां हैं उनकी हमने चर्चा किया है। तो देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट है आपका पंजाब हिमालय, तो पंजाब हिमालय इसमें दिया गया सिंधु नदी से सतलुज नदी तक। फिर है कुमायूं हिमालय, इन्होंने बांटा सतलुज नदी से लेकर काली नदी तक। फिर नेपाल हिमालय काली नदी से तीस्ता नदी तक। फिर असम हिमालय तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक है। अलग अलग हिमालय की अलग अलग चोटियां भी हैं, जैसे पंजाब हिमालय की केटू है, यानी गांडवी नास्टीन अभी हमने पढ़ा था कि भारत की सबसे ऊंची चोटी। फिर उसके बाद जो है कुमाऊं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है। नेपाल हिमालय की बात करें तो इसकी विश्व की सबसे ऊंची जो चोटी एवरेस्ट है, वही नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। उसके बाद हिमालय, असम हिमालय की सबसे ऊंची चोटी ये नामचा बारवा, यहाँ हमने पढ़ा था। तो आइए एक एक करके हम लोग जान लेते हैं प्रादेशिक विभाजन। सर सिडनी बुराड ने प्रादेशिक विभाजन किया है किस रूप में, आइए देखते हैं। तो जो पंजाब हिमालय इन्होंने बांटा, इन्होंने बताया कि सिंधु नदी से लेकर सतलुज नदी के बीच में पंजाब हिमालय कहलाएगा। हमने बताया था कि चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से एक नदी निकलती है सिंधु नदी, जो कि लद्दाख क्षेत्र से होते हुए सीधा पाकिस्तान में गिर जाती है। और इधर शिपकिला दर्रे से होते हुए हिमाचल प्रदेश में शिपकिला दर्रा है, इधर से एक नदी आ रही है जिसका नाम है सतलुज, और इधर से एक नदी जा रही है जिसका नाम है सिंधु। इन्हीं दोनों के बीच में जो हिमालय का नाम इन्होंने दिया, उस हिमालय का नाम है पंजाब हिमालय। और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी केटू है, क्यों? क्योंकि ये इसी से जा रही है, तो यहाँ की सबसे ऊंची जो चोटी है वो केटू ही बनेगी। उसके बाद अगला नंबर सतलुज नदी तक हुआ, तो जो कुमायूं हिमालय है वो सतलुज नदी से लेकर काली नदी तक। तो देखो सतलुज नदी ये है, काली नदी इसी हिमा नेपाल से निकलती है और इसी को शारदा के नाम से भी जाना जाता है उत्तर प्रदेश में। तो इस तरह से काली नदी इधर बह रही है, काली नदी से सतलुज नदी के बीच का जो भाग कहलाया वो कहलाया कुमायूं का हिमालय। तो इस तरह से सतलुज नदी से लेकर काली नदी तक ये जो है कुमायूं हिमालय है। इसकी सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी, क्यों? क्योंकि इसी के बीच में देखिए नेपाल इधर है, इधर उत्तराखंड है और इधर सतलुज नदी है, हिमाचल प्रदेश होते हुए पंजाब चली जाएगी। तो इसके बीच में है, तो यहाँ पे उत्तराखंड में है सबसे ऊंची जो चोटी नंदा देवी, जो मध्य हिमालय या लघु हिमालय का था वही भाग है ये। उसके बाद जो है नेपाल हिमालय कहाँ से कहाँ तक है, तो देखिए इसमें काली नदी तक हो गया था, तो आगे काली नदी से लेकर तीस्ता नदी के मध्य में नेपाल हिमालय। तो काली नदी यही थी, काली नदी से लेकर तीस्ता नदी ये जो है सिक्किम से आती है, और गंगा नदी में मिल जाती है। तो इस तरह से काली नदी से लेकर तीस्ता नदी के मध्य के भाग को हम क्या कहेंगे? इसके मध्य को भाग को हम कहेंगे नेपाल हिमालय, और इसकी सबसे ऊंची जो चोटी बनेगी वो माउंट एवरेस्ट ही बनेगी। उसके बाद असम का हिमालय है। असम का जो हिमालय है वो तीस्ता नदी से, यानी यहाँ तीस्ता नदी ख़त्म हो रही है तो तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक, और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी वो नामचा बारवा हो जाएगा। तो देखिए तीस्ता नदी ये है, और इधर से हमने बताया था जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो आंगसी ग्लेशियर से निकलती है और चीन में सांगपो के नाम से, फिर इधर अरुणाचल प्रदेश में जब प्रवेश करती है इसका नाम दिहांग, असम में जैसे प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र। तो वही चीज़ है कि असम का जो हिमालय कहलाएगी वो तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक। तो तीस्ता नदी ये है और ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ पे आ गई, तो इन दोनों के बीच में ये कहलाएगा असम का हिमालय, और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी बनेगी नामचा बारवा, और नामचा बारवा यहीं पे स्थित है अरुणाचल प्रदेश और चीन के बॉर्डर पर। तो इस तरह से सर सिडनी बुराड ने नदियों के आधार पे प्रदेश को चार भागों में बांटा, पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम का हिमालय। तो दोस्तों ये था himalay_ka_bibhajan। मिलेंगे किसी और बेहतर क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।